हेलो फ्रांड्स वेलकम टूइमेजिन आर्ट्स और आज हम बात करेंगे कि आप कोल रोके अंदर पेज मार्जिन कैसे सेट करेंगे आज मैं आपको कुछ ऐसे टीप्स बताऊगा जिसे यूज करके आप पेज मार्जिन जो है कोल रोके अंदर कुछी साइकिंड्स के अपना जो पेज मार्जिन है, सैट कर लेंगे, पेज मार्जिन क्या होता है, उसके बारे में भी बात करेंगे, कि पेज मार्जिन क्या होता है, इसका यूज कहा होता है, क्यों जरूरी है, जो एडवांस लेवन के ग्राफिक डिजाइनर है, जो काफी टाइम से डिजाइन कर रहे हैं तो वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा सीखेगा बहुत ही असान सी टीप्स बताऊँगा जो आपको बहुत ही जादा यूश्फुल होगी कैसे आप पेज मारजिन जो है कुछी सेकिंड्स के अंदर अपना सेट कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को जल्दी से करना है तो मेरे पेज का जो साइज अब हो है साड़े हाट में 11 और मैंने इंच में लिया हुआ है आपको इप साइज में आजाएगी कोई मुश्किल नहीं होगा तो जो सबसे पहले जो एक पेज मारजिन लेने का जो तरीका होता है मैं सबसे पहले आपको आज ही बता दू कि या उसके अंदर हमें हाफ-फ इंच का जो है वाक्स लेकर इसके अंदर्में करना पटता है यह हो इसलिए कि जो भी आप अपना डिजाइन करने सके इंदरब आपने जो भी अबिजैक्ट लगाये आई, जो हुब् criteria लगा है यह डिजैन होने के बाद में जब बूह प्र और कटने वाला होता है कुछ रहते हैं बचा हुआ होता है नयुक्त पर प्रेम कि आजयाता है तो कौंड भतिया है तो गटने ही तो अको के मरत ह़ता है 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 तरहें तो हम जुरूर ही है ता partir रहे हैं हाव इंच कرو आगा उन कि में कि मृड़क deport भूल रहती हैै plus ब्लीड क्या होती है वो भी मैं आपको लिए एक वीडियो जरूर बनाऊँगा अभी हम यहां पर पेज मार्जिन की बात करेंगे ताकि वीडियो जादर नंबी ना हो हमें चारे साइट जो हमारा जो पेज का साइज होता है जैसे कि मेरे पेज का साईज है अब मुझे मुझे इस पर saint margin का मार्जिन देना है और उसके अंदर हमें करेंगे तो आप यहां पर अपो यहां पर देख रहें यूजर डिफाइंट प्रिसेट्स तो आपको यहां पर क्लिक करना है अब हमें यहां पर जो margins होगा है वह देना है point five यानि की half inch का memoir देना है तो हम हम यहां पर करेंगे .5 .5 और उसके बाद आपको सिदा ok कर देना है यहां पर आपको छिरीफ यहां ही टालना है और यहां से इसको कि चैक की रहने दें यहां से सिदा आप इसको कर देंगे तो यह देखिए हमारा जो पेज मार्जिन जो है आ गया अब हमें जो डिजाइन होगा जो हमारा डिजाइन होता है वह हमारा जो मार्जिन है हमारा जो डिजाइन है वह इसके अंदर होता है देख आपने इसके हम अंतर हमारा design ह Alternatively तो हमारी जो कटेंग होगी वहाँ से API वह यहा से भी बलींड के बाद उससे क्या होगा जो मार जो design होगा वह इस हमारे जो margin है लोगा किसे कि अंदर होगा कटिंग होने यह आपको box लेना है तो आप इस पर दो बार क्लिक करेंगे तो यहां पर आपका page जो है select कर लेगा दूसा तरीका क्या है आप इसको जो आपने इसको उपर जो box लिया है अपने इसको आप copy करेंगे कंड्रल-C करके भी copy कर जकते हैं और आप अपने keywords से plus का जो प्लस का जो बटन उसको ब्लस करेंगे तो अब इसकी copy हो जाएगी तो मैं इसको अपना प्लस का बटन जो प्लस करेंगे यह देखिए इसकी copy होगा अब इसको size आप दे देंगे तो हमें 0.5 का देना है हाफ इंज का इसको margin देता हूं 7.5 और मैं इसको कर देता हूं यह देखिए विल्बकुल हमारा जो है साइज जो है सहीम आ गया देखिए देख रहे हैं आप पॉइंट 5 गजो हमारा साइज आ गया ठीक है एक तो यह तरीका है और जो असान सा तरीका है वो मैं आपको बता रहा हूं जो लहां पर लगाया था हम इसे डिट कर देते हैं अच्छा अब हमें यहां पर जो है पेज मार्जीन लेना है तो कुछ यह असान सा तरीका बताऊंगा आपको आपको आप क्या है हमने जो जो पेज लिया हूँ है उसके आपको क्लिक करने जैसे यहां पर मैंने एक बॉक्स जो है लिया हूँ है उसके बाद आपको क्या करना है आपको किसी भी पेष लियाऊट मैं जाना है यहां से लगसे कोई इसको साइज देना है अंदर का जो साइज मैंने दिया था वैसे नहीं देना तो आपको क्या करना स्लेक्त करना है और यहां पर आप देख रहे हैं यह shadow tool drop shadow का जो है और आपको यहां देख रहे हैं यह आपको क्लिक करेंगे तो यह देखिए counter tool आपको counter tool पर click करना है आपको counter tool select करने के बाद और यहां से आप देखिए इस select हो जाएगा आपका मैं आपको फिर से एक बार बताएता हूँ सबसे पहले आपको अपको इस पर आपका box से उसको select करना है और उसके बाद यहां से यह counter tool लेना है का और यहां से पकड़ करके आपको यहां से छोड दें और उसके बाद यह देख रहे हैं यहां पर आपको यहां से भी आप इसको ब्रेक कर सकते हैं और अपने कीवोड से आप कंट्रॉल प्रलस के प्रेस्क करेंगे तो यहां से यह ब्रेक हो जाएगा अब यह देखिए हमारा जो है इंच में ही होना चाहिए जो आपने साइज लिए हुआ है इंच में में तो हमापर उसी में होना चाहिए यह इस चीज का बड़ा ध्यान रखें और इस तरह से आप देखिए कितनी असानी से आप जो है प्रेज मार्जिन सेक्ट कर सकते हैं अब इसको आप कहीं भी कोई बुक बना लें तो मिल्टों के अंदर कुछी सेक्टे सेंदर अपना पेज मार्जिन सेलेक्ट कर सकते हैं अच्यूहर अब अब आपको दिखाओं वह इंदर बनाई हुए है यहांसे वही करूँगा मैंने इसको स्लेक्ट किया और मैं अंट्रेट टूल करूंगा और मैंहां से इ प्रषाई और एंटर और देखिए कंटॉल के हमारा चछारी है हमारा इसे बोलते हैँ पेसमार्जिन कि बहुत ही important है या भीना माजंग कोई फिलेद ना बना अब क्या होगा इस अब मैं साफ सुतर है एक अच्छा मतलब equal size का हमारे पार सामनी जो आएगा design आएगा मैं इसको delete करके दिखाएता हूं यह देखिए अंदर अंदर जो हमारा tax जो बारा object है सब कुछ हमारा जो page margin के अंदर होगा और हमें बिल्कुल अच्छा प्रिंट जो है मैं देखने के लिए मिलेगा देखा अपने कितने असानी से आपने page margin जो है select कर सकते हैं कर सकते हैं तो आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को subscribe जरूर करें मिलते हैं जल्दी नेक्ट वीडियो में एक नई tips के साथ thank you